जबलपुर से शनिवार सुबह छंदवाड़ा आ रही सूत्र सेवा बस घाट परासिया के समीब अन्यंत्रित होकर पलट गई हाथसे में 20 यात्रियों को चोट आई है सभी घायलों को जलास पताल लाकर भरती करवाया गया है पांच घायलों को प्राथमी के इलाज के बाद नागपुर और जबलपुर रिफर कर दिया गया गनिमत ये रही कि इस भीशन हाथसे में कोई जनानी नहीं हुई बताया जा रहा है कि छंदवाड़ा की ओर से जा रही बस ने सूत्र सेवा बस को कट मार दी थी जिसकी वज़े से बस दुरगटना गरस्त हो गई दूसरी और पुलिस का मानना है कि बस की रफ्तार ज्यादा होने से हाथसा हुआ है कुंडिपुरा धाना प्रभारी महिंद्र भगत ने बताये कि जबलपुर से यात्रियों को ले कर छिनवाड़ा आ रही बस अन्यंत्रित होकर बस घाट परासिया के समीप पलट गई हाथसा सुबा लगबग साड़े ग्यारा बजे का है हाथसे में लगबग 20 यात्रियों को चोटाई है सभी घाईलों को 108 एंबुलेंस और नेजीवानों से जिला अस्पताल पहुँचाया गया हाथसे की सूचना पर प्रशासिय का धिकारी मौके पर पहुँच गए थे